कैसे हैं आप लोग आप सब बहुत अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं आज के व्लॉग मैं अपने बैग्ग्राइंड दखे समझ कहोंगे केचें से सुरू कर रहे हूं और आज मैं कुमाउनी रेसेपी की डिस्ट लेके आई हूं वह आपके सामने बनाऊंगी आज मैं ब बहुत फेमस हैं हर तीस दिवहार पर बनाए जाते हैं चलिए दिखाती उनकी रेसेपी बने रहे हैं व्लॉग में यह देखें मैंने सारा सामान ले लिया है यह चीनी यह तही सूजी देसी घी और इसमें लाइची कूटली है और यह है तूद और यह वाउल पैकेट कर लि डालेंगे सूजी यह है एक कटोरी सूजी और लूंगी यह हाफ क्योंकि हम खाने वाले दोई हैं इसलिए यह मैंने दो 1.5 कटोरी सूजी ली और फिर यह है दही एक कटोरी चीनी आप ज्यादा कम मीठा अपने साफे डाल सकते हैं और यह है देसी घी घी के बिना यह विकार लगी डिस इसलिए घी तो बहुत ज़रूरी है इसमें और यह है इलाइची पॉर्डर अब हम इसको इसमें यह थोड़ा थोड़ा दूर डालेंगे देड़े-देड़े से इसको पुलाएंगे इसको अब अच्छा सा पेश तैयार करेंगे ग्रिवाश दीए धीरी हम इसे मिलाना है यह दिखना है वेस्टा बैठर काशा तैयार है आपने हिसाब से ही मिलाना है अपने थोड़ा से थोड़ा साहटा पूपूट चम्मस में ही मेर ऐसे तक के तोइस्ट गिर रहा है इसका मतलब हमारे पूपूए का बैठर बिल्कुल तैयार है और अब हम इसको तो आदे घंटे के लिए रखेंगे तो चलिए मिलते हैं आप से आदे घंटे के बाद इसको रैस करने देते हैं फिर आपको बनाके भी दिखाऊंगी बने रहे है ब्लॉग में देखिए हमारा प लेकिन मैं सो गई इसको भूलके दो घंटे होगा है चलिए बनाते हैं पूए उसके लिए हमें वैस मैंने रिफाइन रख दिया कढ़ाई में और हमें जैसे स्टार्ट करते हैं देखिए फिल्क लेंपे हैं आप सेखते हैं पूए दिखाती हूं आपको देखिए हमारा गी हो चुका है अब हम इसमें बड़े डालते हैं उत्राखंड की फेमस डिस यह उत्राखंड में साधी व्यामें भी बनती है देखते हैं कैसे बनेंगे पहलिवार बना रहे हैं कुछा तो जब पूपन काला करना है झाला कि बनेंगें साध्डर में पाल दोपी आफूपन काली बनेंगें मुछ क करें ड़को बड़ से पिप देखे लिग देखे लिग देखे लिग देखे लिगिए देखी कि अच्छा कलर आया है इनका निकाल को भी बखाया हूँ निकाल कि अच्छा पोगी को पिया है अपसे कि मैं की आप को पाल कि अच्छा नहीं बखाय को पिते ही आवा मिल्गो अच्छा केंच्छा काच्छा नहीं अब आपको दिखाती हूं मैंने रहे गलाव में यह देखिए मेरे पुए बनके विल्कुर रेडी हैं यह हकुमावने की में और देखिए कितने सॉक्ट है अभी बहुत गरम हो रहा है बहुत सॉक्ट है आप लोग भी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लिस लाइक करना और शेयर करना और सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेस्ट वेडियो में